एक ये बड़ा बोलते हैं लोग कि जी अ, किसी ने मुझे अ, भेजा, मेरा Patreon था शायद वो, उसने मुझे मैसेज भेजा, उसने कहा भाई हारिस भाई ये मुसलमानों का जो बर्थ रेट है ना उसके ऊपर भी बात करो। ये एक अजीब तरह की, अब मोमिनों के ऊपर सबसे ज्यादा तनकीद मैं करता हूँ, मोमिनों के ऊपर, मोमिन बल्कि मोमिनों के जो अकायद हैं, इस्लाम के जो अकायद हैं, जहां से ये जड़ है, जे जहां से इनके ये रवैये निकलते हैं, दाइश और ये फिर ये जो हरकतें पाकिस्तान में भी जो होती हैं, सबसे ज्यादा तनकीद इनके ऊपर मैं करता हूँ। इसलिए नहीं कि मुझे भक्तों से कोई लड्डू मिल रहे हैं, भक्त को, भक्तों को तो मैं टीका जान के इसलिए लगाता हूँ ताकि भक्त मेरी साइड पे ना आए। <laughs> मेरी बहुत बड़ी वजह है, मुझे मोस्टली इंटरेस्ट नहीं होता, लेकिन मुझे कोई भेज देता, मुझे मैं कहता हूँ हाँ भैया टीका एक टीका लगते रहना चाहिए, वरना मुझे इतना कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, हर बंदे को ये लगता है कि उसका जो वर्ल्ड व्यू है ना, जो, जो उसकी, उसका जो नेशनलिज्म है, उसका देश, मेरा देश हमेशा ठीक है। जब कोई बंदा अपने देश के ऊपर क्रिटिसाइज कर रहा हो ना, मेरे ख्याल से उसको पहले 70 पॉइंट्स मिल जाने चाहिए कि उसमें क्रिटिकल सेंस है, क्रिटिकल सेंस है उसके अंदर, किसी भी चीज को स्केप्टिक है वो। तो मैंने देखा, मैंने कहा यार ये मेरी नीरज अत्री जी से भी जब बात हो रही थी तो उस, उस, उधर भी थोड़ी सी बात आई थी, लेकिन मेरे सामने उसके स्टैट्स मौजूद नहीं थे, तो मैंने गूगल किया, स्टैट्स ढूंढे मैंने कि ये एक बहुत बड़ा हवा, ऊ 2050 तक तो हिंदू खत्म हो जाएंगे, मुसलमान अक्सरियत में आ जाएंगे, या पता नहीं 2100 शायद उन्होंने रिवाइज कर दी, तो हिंदुस्तान जो है मुस्लिमस्तान बन जाएगा, <laughs> you know, यहाँ फिर से गजवा हिंद ऐसे ही हो जाएगा वगैरह वगैरह। तो मैंने पहले देखा हुआ था कि कोई मुसलमानों का जो बर्थ रेट है वो नीचे जा रहा है, और ये मैंने अक्सर बताया कि बर्थ रेट का ताल्लुक ठीक है, इस्लाम इसको ज्यादा प्रोपेगेट करता है, इस्लाम आपको इनकरेज करता है कि आप अपने ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करें। हमने मुफ्ती तारिक मसूद जब बोलो भाई बोलो, <laughs> उन्होंने तो उन्होंने तो वीडियो रिकॉर्ड कराई हुई, उन्होंने कहा कि बजाय इसके कि हम लोगों को मुसलमान करें, हर मुसलमान जोड़े को चाहिए 4 बच्चे पैदा करें, <laughs> तो मुसलमानों की आबादी 20 से 80 करोड़ हो जाएगी इंडिया में। <laughs> उनका क्विक मैथ, सदके जाएं डॉक्टर मुफ्ती साहब आपके मैथ के ऊपर। <laughs> अच्छा, तो, तो लेकिन इसकी वजह, इस्लाम तो आपको इनकरेज करता है, लेकिन इसकी सोशियो इकोनॉमिक बहुत बड़ी वजह, एजुकेशन, विमेन एम्पावरमेंट बहुत बड़ी वजह। जब आप औरतों को, क्रिस्टोफर हिचेंस ने कहा था कि बर्थ कंट्रोल का सिर्फ एक तरीका, कॉन्डम और ये नहीं है, सबसे बड़ा उसका तरीका ये है औरतों की इमेंसिपेशन, औरतों को एजुकेट करते हैं। जब औरत को अपनी बॉडी के ऊपर कंट्रोल आ जाएगा ना, तब वो बच्चे नहीं करेगी, तब वो अपनी मर्जी से बच्चे करेगी। कोई औरत नहीं चाहती कि वो चार चार बच्चे पैदा करे, क्योंकि चाइल्ड बर्थ जो होती है आसान नहीं होती जाती। एक के बाद जब दो करते हैं, दो के बाद तीसरा जो होता है वो ज्यादा मुश्किल होता है, चौथा और मुश्किल होता है। बल्कि यहाँ पर तो आपको चौथा बच्चा, ऑस्ट्रेलिया में आपको चौथा बच्चा जो है नेचुरली, पांचवा बच्चा नेचुरली करने ही नहीं दिया जाता, आपको सिजेरियन होगा ही होगा, और वो डिस्करेज करते हैं आपको चार बच्चों से ज्यादा। तो पहले तो औरतें डिसीजन लें, तो जब आपकी मुसलमान पॉपुलेशन एजुकेट होगी, आपकी मुसलमान लड़कियां एजुकेट होंगी, तो आपके बच्चे भी कंट्रोल होंगे। और ये हमें पता है क्योंकि इंडिया तरक्की कर रहा है, ओवरऑल पूरी दुनिया तरक्की कर रही है, तो उसकी वजह से हम देख रहे हैं मुसलमानों का जो चाहे फर्टिलिटी रेट है वो कॉन्स्टेंटली गिर रहा है। ये 92 में देखे और 70s में मैंने देखा था 77 के करीब था। मुसलमानों का 92 93 में 4.4 था, एक औरत चार अशारिया ऑन एवरेज 4.4 बच्चे पैदा करती थी, और हिंदू जब कपल था वो 3.3 बच्चे पैदा करता था। ये 98 में 3.6 पे आ गया, और फिर 2005 तक 3.4 पे, और अब 2.6 पे आ गया, और हिंदुओं का 2.1 पे आ गया। टू फोर पॉइंट फोर से 2.6 तकरीबन आधा हो गया। तो आपकी जो फर्टिलिटी रेट है, और सॉरी, जो बच्चों की प-, का जो रेट है बच-, मुसलमानों का बच्चों का, ये और कई जगहों में तो बहुत कम है, केरला वगैरह में और बहुत कम हो गया, मैं ख्याल 2.1 से गिर गया कई, कई जगहों पे। अ, और कहा जाता है कि आपका एवरेज फर्टिलिटी रेट 2.1 होना चाहिए टू मेंटेन द पॉपुलेशन। तो आपकी तो ये ऐसी लोगों को भग-, डराया हुआ, लोगों को चूने लगाए हुए, इससे हमें भी बड़ी खुशी मिलती है कि चलो थोड़ा हम, हम ऑप्टिमिज्म मिलता है हमें। ये पैसिमिज्म लोगों को बेच रहे हैं, हमें खुशी हो रही है कि हाँ थोड़ा बर्थ, बर्थ रेट कम हो रहा है, और जो बच्चे ऑलरेडी दुनिया में आ चुके हैं हम उनको इस्लाम से दूर करते जाएंगे इनलाइटनमेंट दे दे के। तो ये, अ, थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर कहना था। पाकिस्तान क्या कहना है, मेरा बच्चा, मेरा दोस्त बच्चों पे बच्चे पैदा किए जा रहा है और मेरे भी पीछे पड़ा रहता है, बोलता है पालना अल्लाह ने है <laughs> तू बस पैदा किए जा। उसको ये बता देना कि आप एक मुल्हिद हैं और आपके बच्चे मुल्हिद होंगे, तो उसने भाग जाना, उसने कहना ना भाई तू बच्चे ना ही पैदा कर। और ये भी, और ये वजह है कि लोग जितने थोड़े ह्यूमनिस्ट टाइप हो जाते हैं वो फिर नहीं करते बच्चे पैदा। जैसे मैंने बच्चे नहीं पैदा किए और मैंने, मेरा ख्याल मैंने करने भी नहीं है। अच्छा जी, अ, अर्जुन सिंह क्या कह रहे हैं, आफ्टर तिब्बत इन्वेजन इंडिया एक अच्छी जगह हो सकती थी for meditation and psychological health, but we failed as a society, भक्ति और इबादत ने ले ली। नहीं, आपको अर्जुन इसमें कोई डिसअपॉइंट होने की जरूरत नहीं है, हर चीज साथ साथ चलती है। आपको क्या लगता है इतने सारे जो लोग सेकुलरिस्ट हैं, जो इनलाइटेंड लोग हैं इंडिया में, क्या वो नहीं है? वो भी हैं। आई I think majority इस वक्त भक्तों की है जो मोदी जी को वोट दिए जा रहे हैं बार बार। मुझे काफी लोग मोदी जी के भक्त मेरे पीछे पड़ जाएंगे, लेकिन ये तो मैं आपको कहूंगा ही कहूंगा कि मोदी जी ने जो इंप्रेशन दिया भक्तों को, भक्तों को लगता है, उन्होंने मोदी जी ने शायद डायरेक्टली खुद ना कहा, भक्तों को ये लगता है कि वजीर जो प्राइम मिनिस्टर है वो तो हमारा है, इसलिए अब हम जो भी बदमाशी करेंगे करेंगे। वेस्ट बंगाल में ऑलरेडी 1.6 इवन मुस्लिम का भी fertility rate 2.3 in rural Bengal, Hindus है 2.1 in rural, so Muslim have already declined. हाँ ठीक है, ऐसे होगा, ये होगा, पैसे आए जाए लोगों के पास तो लोग ठीक होते जाएंगे। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।